नमस्कार, स्वागत है आप सभी का पंजाब की खबरों में। मैं आपके साथ निकिता कश्यप। बुलेटिन की शुरुआत करते हैं इस वक्त की बड़ी खबर के साथ जो कि चंडीगढ़ से सामने आ रही है। आपको बताते चले कि पंजाब में स्कूलों के नाम बदले गए हैं और 25 स्कूलों के नामों को बदल दिया गया है। आपको बताते चले कि शिक्षा विभाग ने यह बड़ा फैसला लिया है। तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जो कि चंडीगढ़ से सामने आ रही है। आपको बताते चले कि पंजाब में शिक्षा विभाग की ओर से बड़ा ऐलान किया गया है, एक बड़ा फैसला लिया गया है जिसमें 25 स्कूलों के नामों को बदल दिया गया है। तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं। तो आपको बताते चले कि पंजाब में स्कूलों के नाम बदले गए हैं, जिसमें 25 स्कूलों के नाम बदलने का बड़ा फैसला लिया गया है और शिक्षा विभाग की ओर से यह फैसला लिया गया है। वहीं आपको बताते चले कि सोशल मीडिया पर इस खबर का ऐलान किया गया और साथ ही साथ आपको हम ये सूची दिखा रहे हैं जिसमें तमाम नाम जो है स्कूलों के शामिल हैं जिनके नामों को अब बदल दिया गया है। तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं, पंजाब में स्कूलों के नामों को बदला गया है और जिसमें 25 स्कूलों के नाम बदलने का बड़ा फैसला शिक्षा विभाग की ओर से लिया गया है। भारत और पाकिस्तान की सीमा यानी फिरोजपुर में बीएसएफ को दो बार अलग अलग जगहों पर ड्रोन की मूवमेंट देखने को मिली है। बताया जा रहा है कि ममदोट एरिया में और बारेका के पास ये ड्रोन मूवमेंट देखी गई है और जिसके बाद दोनों जगहों पर बीएसएफ के जवानों ने देर रात ड्रोन पर कई राउंड फायरिंग भी की। वहीं आपको बताते चले कि सुरक्षा को देखते हुए जवानों ने इलाके में और खेतों में ड्रोन को लेकर सर्च ऑपरेशन भी चलाया।
ड्रोन आया, आवाज़ सुनी है बीएसएफ ने आके इत्थे सर्च करते रहे, कुछ चल रही है सर्च।
ਕੋਈ ਫਾਇਰ ਵਗੈਰਾ ਵੀ ਹੋਏ ਨੇ?
ਹੋਏ ਨੇ ਜੀ, 4-5 ਫਾਇਰ ਹੋਏ ਨੇ ਤੇ ਡਰੋਨ ਆਇਆ ਪਰ ਚਲਾ ਗਿਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ।
ਜਵਾਨ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਰਚ ਆਪਰੇਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ?
60-70 ਬੰਦਾ ਹੈ।
पंजाब के साथ साथ एशिया की सबसे बड़ी अनाज मंडी खन्ना में मजदूरों ने दशहरे के दिन रावण की जगह पर सरकार का पुतला फूंकने का ऐलान कर दिया है। आपको बताते चले कि दशहरा के दिन पंजाब के करीब 1800 अनाज मंडियों में पंजाब के 10 लाख के करीब मजदूर पुतला फूंक कर प्रदर्शन करेंगे। संघर्ष का ऐलान करते हुए लेबर यूनियन पंजाब के चेयरमैन दर्शन लाल ने कहा कि अगर लेबर की मजदूरी 25% ना बढ़ाई गई तो आगे जाकर संघर्ष जारी रहेगा। और वहीं उन्होंने यह भी बताया कि 2 साल से महंगाई के दौर में उनकी मजदूरी बढ़ाने को लेकर संघर्ष किया जा रहा है।
ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੀਡੀਆ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਟ ਕੋਟ ਧੰਨਵਾਦ ਹੈ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਕਿਤੇ ਰੁਕਣੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਪੁੱਜਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਸੈਂਟਰ ਤੱਕ। ਪਰ ਟੈਕਸ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਲਗਭਗ 1.5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕਰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਬੜੀ ਆਸ ਸੀ ਕਿ 92 ਸੀਟਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ ਜੋ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੜੇਗੀ ਔਰ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ ਹੱਕ ਦਵਾਏਗੀ। ਇਹ 1.5 ਸਾਲ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਕਰ ਰਹੇ, ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ। ਸਾਡਾ ਦੋ ਹੀ ਮੰਗਾਂ ਤੀਆਂ ਕਿ ਇੱਕ 25% ਦਾ ਵਾਧਾ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤੇ ਇੱਕ ਜਿਹੜੀ ਲੋਡਿੰਗ ਦੀ, ਝੋਨੇ ਦੀ ਲੋਡਿੰਗ ਹੈ ਜੀ, ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਹੈ।
बागेश्वर धाम के बाबा पंडित धीरेन्द्र शास्त्री सचखंड श्री हरमिंदर मंदिर साहिब पहुंचे, जहां पर आपको बताते चले कि वाहे गुरु का शुक्राना का अरदास के मौके पर उन बाबा ने गुरुवाणी की श्रवण भी किया। और वहीं आपको बताते चले कि इस मौके पर उन्होंने आज वहां पहुंचे हैं और गुरु ग्रंथ साहिब की कृपा के साथ सब पर कृपा बनी रहे। इस मौके पर इंद्रजीत निक्कू ने कहा कि उनकी आस्था थी कि वे यहां पर आकर माथा टेके। तो आपको बताते चले कि बागेश्वर धाम के द्वारा गोल्डन टेम्पल पहुंचे गए हैं वो, और जहां पर उनके द्वारा माथा टेका गया। और साथ ही साथ आपको बताते चले कि गुरुवाणी का भी जो उन्होंने ग्रंथ है वो वहां पर सुना। और इस बीच टेम्पल में आपको बताते चले कि बागेश्वर बाबा के तमाम जो भक्त हैं वो भी यहाँ नजर आए। और ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जिसमें कि आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि मंदिर में किस तरीके से भक्तों का तांता लगा हुआ है।
ਆਸਥਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਅੱਜ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਪ੍ਰਣਾਮ ਕਰਦਾ।
ਅੱਜ ਜੋ ਮਰਿਆਦਾ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੰਗਤਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਸਭ ਦੱਸਿਆ ਜਾਵੇਗਾ ਸਾਡੇ ਵੱਲੋਂ। ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਇਤਿਹਾਸ ਹੈ ਜਾਂ ਕੀ ਮਰਿਆਦਾ ਹੈ?
ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਬਾਬੇ ਦੇ ਦਰ ਆਇਆ, ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਆਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਹੋਰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਜੀ ਅੱਜ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨਾ ਵੀ।
प्रणाम कर रहे हैं। भारत में मंगलमय होवे, सभी में एकता होवे, सनातन धर्म एवं गुरु ग्रंथ साहब की कृपा के साथ सभी के ऊपर हनुमान जी की दया बनी रहे, यही मंगल कामना करने के लिए हम गुरु साहब को दंडवत करने के लिए आए हुए हैं। यहाँ से फिर हम पठानकोट की यात्रा करेंगे। वहाँ 3 दिन तक श्री मद्देवी भागवत महाचरित्र का पावन चरित्र सुनावेंगे। इसके बाद में फिर हम अपने धाम को जाएंगे।
शास्त्री जी, कह सकते हैं कि जो आपके भक्त हैं, जो जाने वाले हैं, उनको काफी उड़ीक थी कि कब वो पंजाब की धरती पर आएंगे।
<laughs> जी, इसीलिए हम आ गए, आपकी आज्ञा लगी, हमने स्वीकार कर ली।
ਬਾਬਾ ਜੀ, ਅੱਜ ਨਿੱਕੂ ਵੀ ਨਾਲ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ। ਨਿੱਕੂ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਜਾਣਿਆ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ
जी ये सब गुरु साहब की महिमा है, हनुमान जी की महिमा है और इसमें किसी का कोई निमित्त मात्र हाथ नहीं होता। ये सब निमित्त परमात्मा के हाथ में होता है, माध्यम कोई भी हो सकता है।
अब खबर खन्ना से है, जहां पर एक चोर पुलिस को चकमा देकर थाने से भाग निकला। हालांकि पुलिस ने सक्रियता दिखाते हुए उसका पीछा कर चोर को पकड़ने में सफलता हासिल कर ली है। वहीं आपको बताते चले कि इस पूरी घटना का एक वीडियो भी सामने आया है। जानकारी के मुताबिक लुधियाना पुलिस चोरी के किसी केस में खन्ना में रेड करने आई थी और कानूनी प्रक्रिया पूरा करते वक्त चोर पुलिस को चकमा देकर थाने से भाग निकला। फिलहाल आरोपी चोर पुलिस के हत्थे चढ़ गया है। तो आपको बताते चले कि खन्ना में पुलिस के थाने में जो है वो बंद था आरोपी, और उसके बाद जो है आपको बताते चले कि चोर जो है वहां से निकल जाता है और जिसके बाद चोर जो है ज्यादा दूरी तक नहीं पहुंच पाया और वहीं पुलिस की सक्रियता दिखाते हुए त्वरित पुलिस के द्वारा आरोपी को पकड़ लिया गया। बटाला की पुलिस लाइन में पंजाब पुलिस के शहीदों के लिए 64वां स्मृति समारोह आयोजित किया गया और इसमें 117 शहीदों को श्रद्धांजलि भी दी गई। इस मौके पर उनके परिवारों को भी सम्मानित किया गया। वहीं आपको बताते चले कि पुलिस अधिकारियों के अलावा सिविल प्रशासन के अधिकारी भी इस समारोह में मौजूद रहे। न्यायाधीश के अतिरिक्त एसएसपी अश्वनी गोटियाल ने कहा कि इस दिन हम अपने शहीदों को उनके परिवारों के साथ याद करते हैं ताकि उन्हें एहसास हो सके कि पंजाब पुलिस उनका अपना परिवार है।
ਜੀ, ਅੱਜ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਾਰਟੀਅਰਸ ਡੇ ਜਿਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਮਨਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਸ਼ੋਕ ਥਰੂ ਸ਼ੋਕ ਪਰੇਡ। ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਬਟਾਲਾ ਦੇ 117 ਜੋ ਜਵਾਨ ਜੋ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਕਰਮਚਾਰੀ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਪਿਛਲੇ ਆਪਣੀ ਚੋਣ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀ, ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰਾਵਧਾਨ ਹੈਗੇ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੀਏ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸਲਾਮ ਕਰੀਏ। ਇਹ ਹਰ ਸਾਲ ਹੀ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ ਔਰ ਇਸ ਸਾਲ ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਸਾਰੇ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਬੱਚੇ ਜੋ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਸੀਗੇ, ਨਾਲ ਹੀ ਆਪਣੀ ਸਾਰੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨਾਲ ਹੋ ਕੇ ਇਹ ਇੱਕ ਆਪਣਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈਗਾ ਜੀ, ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰੀਏ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਕਰੀਏ।
पुलिस स्मृति के दिवस के अवसर पर एसएसपी गुरदासपुर हर्ष दायमा ने स्थानीय पुलिस लाइन में अपने संबोधन से पंजाब पुलिस और अन्य सुरक्षा बलों को शहीद जवानों की भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की। उन्होंने जवानों को संबोधित करते हुए कहा कि देश के जवानों में एकता और अखंडता को कायम रखने के लिए देश के लिए जो है सदैव बलिदान दिया जाता है। और साथ ही उन्होंने 21 अक्टूबर 1949 को 21 अक्टूबर 1959 को चीनी सीमा पर हुए विवाद का जिक्र किया और कहा कि सीमा पर जो यह विवाद हुआ था उसमें हमारे सीआरपीएफ के जवान जिस तरीके से शौर्य और बहादुरी का उन्होंने परिचय दिया था और लड़ते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे, उनकी ही याद में 1960 से यह कार्यक्रम लगातार मनाया जा रहा है। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि शहीद राष्ट्र की पूंजी है और इस मौके पर सब इंस्पेक्टर करिश्मा और राजेंद्र कौर ने पिछले एक साल के दौरान देश भर में शहीद हुए लगभग 190 सुरक्षा कर्मियों को श्रद्धांजलि दी। लगभग
ਅੱਜ 21 ਅਕਤੂਬਰ ਦਾ ਦਿਹਾੜਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਦਾ ਦਿਨ ਪੁਲਿਸ ਕਮੈਮੋਰੇਸ਼ਨ ਡੇ ਵਜੋਂ ਮਨਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੇ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਰਾਜਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਪੈਰਾਮਿਲਟਰੀ ਜਾਂ ਸੈਂਟਰਲ ਫੋਰਸਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਜਵਾਨ ਸ਼ਹੀਦ ਹੋਏ ਹਨ ਪਿਛਲੇ ਇੱਕ ਵਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਜੋ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਜਵਾਨ ਸੀਗੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਪ੍ਰਤੀ, ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਪ੍ਰਤੀ ਜੋ ਸਰਵੋੱਚ ਬਲੀਦਾਨ ਉਹ ਦਿੱਤਾ ਹੈ।
त्योहारों के मद्देनजर पंजाब पुलिस पंजाब में अमन चैन कायम करने की कोशिश कर रही है और इसी के तहत नवा शहर में भी एसपी बीडी माधवी शर्मा के नेतृत्व में जिला नवा शहर की पुलिस ने फ्लैग मार्च निकाला। वहीं आपको बताते चले कि एसपी माधवी शर्मा ने मीडिया से बातचीत करते हुए आगामी त्योहारों को देखते हुए पुलिस ने यह फ्लैग मार्च निकाला है ताकि किसी भी प्रकार की कोई भी अप्रिय घटना ना हो सके।
ਫੈਸਟਿਵ ਸੀਜ਼ਨ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਰਾਤੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਆ ਕਰੰਟਲੀ, ਅੱਗੇ ਦੁਸਹਿਰੇ ਦਾ ਤਿਉਹਾਰ ਆ ਰਿਹਾ, ਫਿਰ ਕਰਵਾ ਚੌਥ ਆ ਰਿਹਾ, ਦੀਵਾਲੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਏਰੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਨਗਰ ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਫਲੈਗ ਮਾਰਚ ਕੱਢਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਮੇਨ ਚੌਂਕਾਂ ਤੇ ਤੇ ਗਲੀਆਂ ਨੁੱਕਰਾਂ ਤੇ ਤੈਨਾਤ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਸ਼ਿਫਟਿੰਗ ਨਾਕਾਬੰਦੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ।
इस वक्त की बड़ी खबर का रुख करते हैं जो कि चंडीगढ़ से सामने आ रही है। आपको बता दें कि कनाडा ने रीजनल ऑफिस को बंद कर दिया है और तो वहीं आपको बताते चले कि स्टूडेंट्स को काटने पड़ेंगे दिल्ली के चक्कर। तो वहीं आपको बताते चले कि पढ़ाई की शुरुआत करने वाले स्टूडेंट्स बेहद ही परेशान हैं और वहीं कनाडा में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को लगातार परेशानी भी हो रही है। तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जो कि चंडीगढ़ से सामने आ रही है, जिसमें कि आपको बताते चले कि कनाडा की ओर से रीजनल ऑफिस को बंद कर दिया गया है और जिसके बाद कनाडा में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स को खासा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। आपको बताते चले कि कनाडा ने रीजनल ऑफिस को बंद कर दिया है और जिसके बाद स्टूडेंट्स को लगातार दिल्ली के जो चक्कर हैं वो काटने पड़ रहे हैं। पढ़ाई की शुरुआत करने वाले स्टूडेंट्स बेहद ही परेशान हैं। तो आपको बताते चले कि इस बीच जैसे जैसे कि भारत और कनाडा के बीच लगातार असमंजस की स्थिति जो है वो बनी हुई है, उसको देखते हुए अब स्टूडेंट्स की पढ़ाई पर भी इसका प्रभाव देखने को मिल रहा है। जिसमें कि आपको बताते चले कि अब कनाडा की ओर से रीजनल ऑफिस को बंद करने के बाद स्टूडेंट्स को खासा परेशानी हो रही है और जिसमें स्टूडेंट्स को लगातार दिल्ली के चक्कर भी काटने पड़ रहे हैं। पिछले कई दिनों से पंजाब में सेलर मालिकों की हड़ताल लगातार जारी है और हड़ताल से दाना मंडियों में धान की फसल का अंबार लगा हुआ है और जिसके चलते आड़तियों को कई तरह की मुश्किलों का भी सामना करना पड़ रहा है। वहीं आपको बताते चले कि पंजाब की सभी खरीद एजेंसियों के कर्मचारियों ने भी ऐलान किया है कि अगर मंडियों में पड़े धान की लिफ्टिंग नहीं हुई तो हम भी मंडियों से खरीद बंद कर देंगे और जिससे आने वाले समय में मंडियों में किसानों और आड़तियों को मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। आपको बताते चले कि खरीद पर असर पड़ेगा और जिसके बाद खरीद एजेंसियों के कर्मचारियों ने यह भी कहा कि पिछले दिनों पंजाब में हुई बारिश से धान की फसल में और भी नमी आई है और मंडियों में लिफ्टिंग का काम नहीं हो रहा है और जिसकी वजह से फसल खराब होने की संभावना लगातार बढ़ती जा रही है। इसलिए अगर मंडियों में पड़ी धान की फसल की लिफ्टिंग नहीं हुई तो वो खराब हो जाएगी और इसलिए हम सरकार से यह मांग करते हैं कि मंडियों में पड़े धान को जल्द से जल्द लिफ्टिंग कराई जाए।
ਬਿਲੋਂਗ ਕਰਦਾ ਜੀ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਸੂਮ ਖਰੀਦ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦਾ ਸਟਾਫ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਲਿਫਟਿੰਗ ਨਾ ਹੋਣ ਸੰਬੰਧੀ ਉਹਦਾ ਵਿਚਾਰ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇੱਥੇ ਦਾਣਾ ਮੰਡੀ ਵਿੱਚ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ। ਸੋ ਡੀਸੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਦੇਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿ ਲਿਫਟਿੰਗ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਜਲਦ ਤੋਂ ਜਲਦ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਵਾਇਆ ਜਾਵੇ, ਤਾਂ ਕੋ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਗਲੱਟ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਲਿਫਟਿੰਗ ਨਾ ਹੋਣ ਕਾਰਨ, ਦੂਜੇ ਆੜ੍ਹਤੀਆਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਜਗ੍ਹਾ ਦੀ ਕਮੀ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਤੇ ਨਵਾਂ ਸਟਾਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੱਖਾ ਲਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਫਾਈ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦਿੱਕਤ ਆ ਸਕਦੀ ਆ। ਤੀਜੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ ਇੱਕ ਬਾਰਦਾਨੇ ਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਿਲਰ ਨੇ ਵੀ ਬਾਰਦਾਨਾ ਜਿਹੜਾ 49.75% ਬਾਰਦਾਨਾ ਮੰਡੀ ਸਪਲਾਈ ਕਰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ।
ਮੰਗ ਪੱਤਰ ਇਹੋ ਹੀ ਤਿਆਰ ਕੀਤਾ ਜੀ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਲਿਫਟਿੰਗ ਦੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਮੱਸਿਆ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਮੰਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇ ਲਿਫਟਿੰਗ ਟਾਈਮ ਸਿਰ ਹੋਈ ਜਾਵੇ ਤੇ ਮਿਲਰ ਆਵੇ। 50% ਬਾਰਦਾਨਾ ਜਿਹੜਾ ਮਿਲਰ ਨੇ ਦੇਣਾ, 50% ਬਾਰਦਾਨਾ ਉਹ ਦੇਵੇ। ਏਜੰਸੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਤੇ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੇਅਰ ਆ ਉਹ ਬਾਰਦਾਨਾ ਦੇ ਚੁੱਕੇ ਆ ਤੇ ਲਿਫਟਿੰਗ ਪ੍ਰੋਪਰ ਹੋਈ ਜਾਵੇ ਤੇ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਆਉਣ ਵਾਲੇ 'ਚ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਾ ਹੋਊਗੀ। ਤੇ ਜੇ ਲਿਫਟਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕੋਈ ਸਮੇਂ ਤੱਕ, ਫਿਰ ਇਹ ਖਰੀਦ ਏਜੰਸੀਆਂ ਵੀ ਅਸਮਰਥ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ ਖਰੀਦ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜੀ।
तो आपको बताते चले कि जिस तरीके से लगातार मंडियों में धान की आवक हो रही है तो उसको लेकर अब किसानों के द्वारा यही कहा जा रहा है कि मंडियों में जिस तरीके से असुविधाओं का सामना करना पड़ रहा है, इससे किसानों को धान की जो उनकी फसल है उसके खराबी की संभावना बढ़ती जा रही है और उनकी परेशानियां भी लगातार बढ़ी हुई हैं। वहीं आपको बताते चले कि पिछले दिनों हुई बारिश के कारण भी किसानों की चिंताएं बढ़ गई हैं, क्योंकि उनकी फसल में अब नमी आ चुकी है और जिसके कारण उनका उठाव जो है, लिफ्टिंग जो है वो अब मंडियों से नहीं हो पा रही है और जो कि कहीं ना कहीं बेहद ही ज्यादा असमंजस की स्थिति बन गई है, क्योंकि एक तरफ मंडियों में धान पड़ा है लेकिन उसकी खरीद जो है समय पर नहीं हो पा रही है, लिफ्टिंग समय पर नहीं हो पा रही है। और वहीं मौसम की बात की जाए तो मौसम को देखते हुए अगर जैसे पिछले दिनों की बात की जाए तो बारिश की वजह से धान में नमी भी बनी है, तो इसको लेकर किसानों की कई तरीके की परेशानियां हैं जिनको लेकर आज उनके द्वारा मांग पत्र सौंपा गया और जिसमें तमाम मांगों को रखते हुए उन्होंने चेतावनी दी है कि अगर सरकार हमारी सुनवाई नहीं करती है तो आगामी दिनों में हम हड़ताल पर चले जाएंगे। लुधियाना से सांसद रवनीत सिंह बिट्टू का बयान भी सामने आया है। आपको बताते चले कि 1 नवंबर को PAU में होने वाली महाडिबेट को लेकर बड़ा बयान उन्होंने दिया है। उन्होंने कहा कि महाबहस में हम क्या दिखाना चाहते हैं, क्या बहस करके पंजाब आपस में ही लड़ने लगे, और वैसे भी बहस के लिए विधानसभा लोकसभा है, वहां जनता से जुड़े मुद्दों पर चर्चा होनी चाहिए, इस तरह का ड्रामा नहीं होना चाहिए। SYL को लेकर चल रही गर्मा गर्मी को लेकर उन्होंने कहा कि यह मामला पुराना है।
ਐਸਓਐਲ ਕਨਾਲ, ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸਭ ਪਿੱਛੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਕਈ ਵਾਰ ਕਈ ਪਾਰਟੀਆਂ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨੂੰ ਕਰਦੇ ਆ, ਅੱਜ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਮਾਇਨਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਆ ਵੀ ਨਾ ਇੱਕ ਤੁਪਕਾ ਪਾਣੀ ਦਾ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈਗਾ, ਨਾ ਪੰਜਾਬ ਇੱਕ ਤੁਪਕਾ ਕਿਸੇ ਪਾਣੀ ਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਕੋਈ ਜਾਣ ਦੇਊਗਾ। ਇਹ ਜੇ ਕੋਈ ਸਿਆਸੀ ਰੋਟੀਆਂ ਸੇਕਣੀਆਂ ਉਹ ਸੇਕੀ ਜਾਓ, ਇਹ ਸਭ ਐਵੇਂ, ਚਾਹੇ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਹੋਵੇ, ਕੁਛ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਉੱਥੇ ਵਕੀਲ ਕਰੀ ਜਾਣ ਕਰੀ ਜਾਣ, ਪਰ ਪਾਣੀ ਮੈਂ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਠੋਕ ਵਜਾ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਦਾ ਪਾਣੀ ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਵੀ ਕੋਈ ਪਾਣੀ ਨਾ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਨਾ ਕਿਸੇ 'ਚ ਹਿੰਮਤ ਆ।
ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਨੇ ਕੱਲ ਪੋਸਟ ਪਾਈ ਹੈ, ਕਿਹਾ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਇਸ ਜਿਹੜੇ ਬਰਗਾੜੀ ਕਾਂਡ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਨਸਾਫ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਹਾਲੇ ਤੱਕ। ਮੈਂ ਇਨਸਾਫ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਤਾਂ ਕਰਕੇ ਆਈਪੀਐਸ ਤੋਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦਿੱਤਾ ਸੀਗਾ ਤੇ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਧੋਖਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਉਹ ਪੋਸਟ ਪਾਈ ਹੈ ਕੱਲ।
ਉਹ ਜਾਣਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪਾਰਟੀ ਜਾਣੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਜਾਣੇ।
पंजाब के जालंधर से बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि लांबड़ा थाने के अधीन पड़ते टावर एनक्लेव में एक युवक ने अपने माता पिता और भाई को गोली मारकर हत्या कर दी। वहीं सूचना के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया है। वहीं जानकारी के मुताबिक आपको बताते चले कि आरोपी बैंक में सिक्योरिटी गार्ड का काम करता था और वह शादीशुदा था। उसके मुताबिक माता पिता और भाई उसके पत्नी को बेहद ही परेशान करते थे और इसी के चलते उसने अपने पहले भाई और फिर उसके बाद माता पिता को अपनी लाइसेंसी पिस्तौल से गोली मारकर हत्या कर दी। वहीं ट्रिपल मर्डर का खुलासा भी हो चुका है। आपको बताते चले कि पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है।
ਫਿਲਹਾਲ ਅਸੀਂ ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਪਹਿਲਾਂ ਮੌਕੇ ਤੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਏਰੀਆ ਪੁਲਿਸ ਸਟੇਸ਼ਨ ਲਾਂਬੜੇ ਦਾ, ਜਲੰਧਰ ਰੂਰਲ ਦਾ ਪੈਂਦਾ। ਇਹ ਟਾਵਰ ਇਨਕਲੇਵ ਫੇਸ 3, ਕੋਠੀ ਨੰਬਰ 175 ਹੈ ਜੀ। ਇਸ ਕੋਠੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਗਵੀਰ ਸਿੰਘ ਇਹਦਾ ਮਾਲਕ ਹੈਗਾ, ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਹੈ ਅਮਰਤਪਾਲ ਕੌਰ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਇੱਕ ਗਗਨ। ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾ ਬੇਟੇ ਨੇ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਨੇ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਦੇ ਲਾਇਸੈਂਸੀ ਵੈਪਨ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਫਾਦਰ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰਾਈਫਲ ਹੈਗੀ ਆ .22, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖੇ ਆ ਜੀ, 4-5 ਫਾਇਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਜੇ ਆ ਜੀ। ਮਦਰ ਦੇ ਇੱਕ ਫਾਇਰ ਮਾਰਿਆ ਇੱਥੇ ਗਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਨਾਲੀ ਦਾ ਜੀ, ਤੇ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਬ੍ਰਦਰ ਦੇ ਛਾਤੀ ਵਿੱਚ ਫਾਇਰ ਮਾਰਿਆ। ਤਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਨੇ ਮਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਤੇ ਮਾਰ ਕੇ ਤਾਂ ਆਪ ਇੱਥੋਂ ਘਰੋਂ ਜਿਹੜਾ ਭੱਜ ਗਿਆ ਹੈਗਾ। ਮੌਕੇ ਤੇ ਆਏ ਆ, ਤਿੰਨਾਂ ਬੋਡੀਆਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਸੀਂ ਮੌਕੇ ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਰੀ ਕਾਰਵਾਈ ਲੱਗੇ ਕਰਨ ਜੀ, ਤੇ ਜੋ ਸਾਨੂੰ ਹਾਲੇ ਫਿਲਹਾਲ।
फिरोजपुर के ऐतिहासिक सारागढ़ी गुरुद्वारा साहिब में पूरे कंबोज समुदाय की तरफ से एक विशाल सभा का आयोजन किया गया। वहीं आपको बताते चले कि जिसमें कंबोज जाति सर्वेक्षण को तत्काल बंद करने, जाति के महान योद्धाओं की पहचान बदलने और पंजाब में पिछड़े वर्गों को 27% आरक्षण कोटा देने की मांग की गई और इसमें कंबोज समुदाय के हजारों लोगों ने भाग लिया। वहीं अंतर्राष्ट्रीय माफ कीजिए, अंतर्राष्ट्रीय सर्व कंबोज समाज के हरजिंदर हांडा और नेता इकबाल कंबोज ने कहा कि पिछड़ा वर्ग आयोग पंजाब की तरफ से विभिन्न जिलों के उपायुक्तों को कंबोज जाति सर्वेक्षण करने के लिए जारी किए गए निर्देश बिल्कुल गलत और अनुचित हैं।
ਅੱਜ ਦਾ ਇਕੱਠ ਕੰਬੋਜ ਬਰਾਦਰੀ BC category ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ ਏ। BC category ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਲਾਭ ਨੇ ਕੰਬੋਜ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਮਿਲਦੇ ਨੇ। ਅੱਜ ਇਕੱਠ ਇਸ ਲਈ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਏ ਕਿ ਚਾਰ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ, ਬਲਦੇਵ ਸਿੰਘ, ਕੁਲਬੀਰ ਸਿੰਘ, ਗੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਕਮਲ ਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਟ ਪਾਈ ਏ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੱਕ ਸਾਥੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸੀਗੇ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰੀਤਮ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਬੋਜ ਬਰਾਦਰੀ ਦੇ ਰੋਸ ਨੂੰ, ਗੁੱਸੇ ਨੂੰ ਵੇਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਰਿਟ ਜਿਹੜੀ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲਈ ਹੈ, ਵਕਾਲਤਨਾਮਾ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਲਫੀਆ ਬਿਆਨ ਵੀ ਨਾਲ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਹੱਕ ਮਿਲਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਕੰਬੋਜ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਆ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਡੀਸੀ ਨੇ, ਬਹੁਤੇ ਡੀਸੀ ਨੇ ਰਿਪੋਰਟ ਨਿਲ ਲਿਖ ਕੇ ਭੇਜੀ ਏ। It means ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਕੁਝ ਜ਼ਿਲ੍ਹਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਬੋਜ ਰਹਿੰਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ।
ਮੈਂ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸਰਵ ਕੰਬੋਜ ਸਮਾਜ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨਾਂ ਇੰਪਲਾਈਜ਼ ਵਿੰਗ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਮੈਂ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਾਂ ਔਰ OBC welfare front ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਾਂ। ਸੋ ਮੈਂ ਜੋ ਬੱਟੀ ਸਾਹਿਬ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਗਏ ਆ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਲੜੀ ਜੋੜਨੀ ਚਾਹਾਂਗਾ ਕਿ ਦੇਖੋ, ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਆ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਟ ਪਾਤੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਕੰਬੋਜ ਬਰਾਦਰੀ ਵਾਲੇ ਆ ਤੇ ਸਾਨੂੰ BC ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਪਛੜੀਆਂ ਸ਼੍ਰੇਣੀਆਂ ਦੀ ਲਿਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। ਸੋ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਟ ਪਾਉਂਦਾ ਤੇ ਕੋਰਟ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਧਿਰਾਂ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਜਾਰੀ ਕਰਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕੋਰਟ ਦੇ ਵੱਲੋਂ, ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵੱਲੋਂ BC commission Punjab ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਵੀ ਆਹ ਕੇਸ ਹੈ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਜਾਰੀ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਆਪਣਾ ਜਵਾਬ ਦਿਓ। ਹੁਣ ਕੀ ਸੀਗਾ, BC commission Punjab ਉਹਦਾ ਫਰਜ਼ ਇਹ ਬਣਦਾ ਸੀ ਵੀ ਹਾਈ ਕੋਰਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਲੈਵਲ ਤੇ ਜਵਾਬ ਦੇ ਦਿੰਦਾ।
तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। खबरों की और भी जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।